Assalam o Alikum viewers, मैं Rozeena Mazhar और आप देख रहे हैं food lover's. आज मैं बना रही हूँ जी masala tinday। ओहो, सुन के घबरा ना जाएं। <laughs> अच्छा जी, इस तरह के tinday बताएं पहले कौन नहीं खाना चाहेगा। तो चलें बगैर टाइम को वेस्ट किए बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये देखें, पाँच से छः जवे जो हैं वो लहसुन के हैं, अदरक है और दो टमाटर हैं, इनके मैंने छिलके रिमूव कर लिए हैं। एक बड़े साइज़ का प्याज है और तीन अदद हैं हरी मिर्चें खूबसूरत सी। तो जी इन सबको ग्राइंड करके इसका पेस्ट बना लेंगे। और ये देखें, एक तरफ हैं जी tinday मोटे मोटे से काट लिए हैं, इनको ऊपर से छील लिए। स्टार्ट करते हैं जी। सबसे पहले एक फ्राई पैन में लेंगे ऑयल। तो ये जो टमाटर, प्याज, अदरक और लहसुन, हरी मिर्चों का पेस्ट है, ये मैंने इसमें शामिल कर दिया है और इसको अच्छी तरह से हमने भून लेना है जब तक इसका जो ऑयल है वो अच्छे से सेपरेट नहीं हो जाता। और साथ ही जो जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं, लाइक करते जाएं और शेयर करना ना भूलिएगा। और ये देखिए कुछ स्पाइसेस जाएंगे, नमक जाएगी वन टीस्पून, सुरख मिर्च जाएगी वन टीस्पून, वन टीस्पून ही जाएगा सूखा धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून इसमें जाएगी हल्दी, वन टीस्पून इसमें शामिल कर देंगे सफ़ेद ज़ीरा साबुत। अच्छी तरह से इन सब की मिक्सिंग करेंगे। यकीन करें ये tinday जो है मसाले वाले, ये इतने मज़ेदार बनते हैं ना कि जो नहीं भी tinday पसंद करता ना वो भी शौक़ से खाएगा। ये देखिए ऑयल अच्छे से सेपरेट हो गया है। हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें सूखी मेथी डाल दी है और इसको भी अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। और अभी हम मज़ीद इसकी भुनाई करेंगे मसाले की। और इस टाइम पे इसमें शामिल कर दूँगी मैं दही। दही एक छोटी प्याली है, यानी कि एक पाव से थोड़ा सा कम दही है। इसको अच्छे से फेंट के इसमें शामिल करेंगे वरना गुठलियाँ बन जाएंगी। और ये देखें अच्छी तरह से मिक्सिंग करेंगे। दही पानी जो छोड़ेगा वो ड्राई होना चाहिए, ठीक है, इसलिए इसको ढांप देंगे, दम पे रखेंगे दस मिनट के लिए। और एक तरफ हम लेंगे फ्राई पैन, उसमें मैंने ऐड कर दिया three to four tablespoon oil. और ये देखिए जो tinday हैं मोटे मोटे से काटे थे, इसको मैंने नमक और काली मिर्च लगा के रख दिया था। इन टिंडों को अभी हम करेंगे इस फ्राई पैन में फ्राई। सारे के सारे tinday जो हैं इस फ्राई पैन में डाल देंगे और इसको पकाना शुरू करेंगे। एक से दो मिनट इसको हाई फ्लेम पे बनाएंगे, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
अच्छा, टींडे जो हैं वो हमने सेपरेट से तैयार करने हैं, ठीक है। मसाला जो है वो सेपरेट से बनाया है। बाज़ टाइम क्योंकि इस तरह होता है कि टींडे जब हम डायरेक्ट बनाते हैं मसाले में डाल के तो वो गलते नहीं हैं। ये देखें, थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करूँगी, ताकि इतना पानी ऐड करेंगे जिसमें ताकि ये गल जाएं अच्छी तरह से, ठीक है। और ये देखें, इसको ढाँप के मैं दस मिनट के लिए दम पे रखूँगी ताकि ये अच्छे से गल जाएं। दस मिनट के बाद ये देखें टिंडों की ये सिचुएशन है। आपको नज़र आ रहा होगा कितने सॉफ्ट और कितने ज़बरदस्त गल गए हैं। तो ये देखें जी, अभी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखें कितनी अच्छी तरह से टिंडे गल गए हैं। इतनी अच्छी तरह से ये कभी भी मसाले में नहीं गलते। मसाले की कंडीशन देखते हैं। ये देखें, दही ने जो पानी छोड़ा था, पानी खुश्क हो गया है और ऑयल अच्छे से सेपरेट हो गया है। ये सारे के सारे टिंडे जो हैं इस मसाले में शामिल कर देंगे, मिक्स करेंगे। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने प्यारों से शेयर किया करें, उन्हें व्हाट्सएप किया करें। और ये देखें, ऑयल अच्छे से सेपरेट हो गया है। टींडे भी हमने इसमें एक से दो मिनट भून लिए हैं। टींडे भी रेडी हैं, मसाला भी रेडी है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, इसकी थोड़ी सी ग्रेवी करेंगे। ये देखें जी, आप अपने हिसाब से इसकी ग्रेवी कर लें जितनी आपको पसंद है। इसको मैं दम वाली फ्लेम पे रख दूँगी दो से तीन मिनट के लिए। जैसे ही ये इसका ऑयल सेपरेट हो जाएगा, हम इसको दोबारा फिर डिश आउट करेंगे, ठीक है। और ये देखें, आफ्टर फोर टू फाइव मिनट्स ये कंडीशन है। माशाल्लाह कितनी ज़बरदस्त ग्रेवी जो है बन गई है। धनिया गार्निश करेंगे फ्रेश कुटा कटा हुआ, और इसको हम करेंगे सर्व और हल्का सा हिलाएंगे, अभी मिक्सिंग नहीं करेंगे। इसी तरह हम इसको सर्व कर लेंगे, ठीक है, एक मिनट के बाद। और ये देखिए, अभी मैं सर्व कर रही हूँ। आप ग्रेवी देखें और टेंडे देखें कैसे शानदार बने हैं। आपने इस रेसिपी को लाजमी ट्राई करना है, भूलना नहीं है, ठीक है। अपनी दुआओं में याद रखें। अच्छा जी, आप अगर ये रेसिपी ट्राई करेंगे ना तो आप लाजमी मुझे दुआएं देंगे कि रोज़ीना आपने ये कमाल की रेसिपी बना दी है। देखें, आप इसको लाजमी ट्राई कीजिएगा और मुझे फ़ीडबैक लाजमी दीजिएगा। फ़ाइनल लुक देखते जाएं। ये देखिए कैसी शानदार फाइनल लुक है माशाल्लाह। आपके बच्चे भी टींडे शौक से खाएंगे अगर आप इस रेसिपी को फॉलो करेंगे तो। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम मिलेंगे एक बहुत ही प्यारी और नई वीडियो के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अपनी दुआओं में याद रखें जी। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो नेक्स्ट मिलते हैं जी एक नई और बहुत ही प्यारी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।